दोस्तों, ये कहानी है नेहा की। नेहा अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी और वो बारहवीं कक्षा में पढ़ रही थी। जब नेहा के एग्ज़ाम ख़त्म हो गए तो उसकी माँ ने कहा, बेटा तुम जाओ अपने मामा जी के यहाँ घूम आओ। नेहा जब आठ साल की थी तब अपने मामा को देखा था और अब नेहा बड़ी हो चुकी थी। नेहा कई सालों से अपने मामा के यहाँ नहीं गई थी, तो उसने माँ से कहा, ठीक है माँ, मैं चली जाऊँगी। और दूसरे दिन वो अपने मामा के घर पहुँच गई। जब उसने अपने मामा को देखा तो वो बिल्कुल हैरान हो गई। उसके मामा अभी भी बिल्कुल हैंडसम दिख रहे थे और नेहा ने अपने मामा की खूब जमकर तारीफ़ की। मामा भी खुश हो गए क्योंकि नेहा बहुत सालों बाद आई थी। नेहा ज़्यादातर अपनी मामी के साथ रहती थी, लेकिन एक दिन की बात है, नेहा किचन में खाना बना रही थी और उसने सादे कपड़े पहने हुए थे। तभी वहाँ उसके मामा जी आए और बोले, नेहा तुम इतने सिंपल कपड़े क्यों पहनती हो? तुम आजकल के फैशन वाले कपड़े क्यों नहीं पहनती हो? नेहा को इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और वो वहाँ से चली गई। दूसरे दिन मामा जी ने नेहा के लिए जीन्स और टॉप ख़रीदा और वो कपड़ा देने के लिए उसके रूम में चले गए। और जब नेहा ने उनके हाथों में वो कपड़ा देखा तो वो गुस्सा आ गई, क्योंकि नेहा पढ़ाई लिखाई करने वाली एक संस्कारी लड़की थी। उसे ये सब बिल्कुल भी नहीं पसंद था और उसने कपड़ा लेने से मना कर दिया। लेकिन एक दिन तो हद तब हो गई जब नेहा के मामा जी ने मूवी की दो टिकट खरीद ली और नेहा को मूवी देखने जाने के लिए कहा। अब नेहा को डर लगने लगा था और उसने अपने मामा से साफ मना कर दिया कि मैं फिल्म देखने नहीं जाऊंगी। पर नेहा की मामी नेहा से नाराज़ हो गई और उन्होंने कहा, चली जाओ बेटा, तुम्हारे मामा जी ने इतने प्यार से टिकट खरीदी है, वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए। मेरी शादी को पाँच साल हो गए पर आज तक इन्होंने एक बार भी नहीं कहा होगा कि चलो आज कहीं घूमने चलें। इतना सुनने के बाद नेहा राज़ी हो गई और मूवी देखने चली गई। नेहा ने गौर किया, उसके मामा जी मूवी से ज़्यादा उसे ही घूर घूर कर देख रहे थे। नेहा को डर लगने लगा था, लेकिन मूवी ख़त्म होने के बाद वो दोनों घर चले गए और नेहा अपने रूम में जाकर रोने लगी और अपने माता पिता को याद करने लगी। उसने अपनी माँ से सारी बातें बताने का सोचा, पर वो ऐसा नहीं कर सकी। उसकी माँ अपने भाई को बहुत अच्छा मानती थी, इसलिए उसने अपनी माँ से कुछ नहीं कहा और वो सारी बातें नज़रअंदाज करके सो गई। दूसरे दिन नेहा अपने कमरे में बैठी मोबाइल चला रही थी, तभी उसके मामा कमरे में आए और उसके बगल में बैठ गए और नेहा को छू छू कर बात करने लगे। नेहा को ऐसा बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था और उसने अपनी मामी से ये बातें बताने का फ़ैसला कर लिया था। लेकिन एक दिन की बात है, नेहा की मामी बाज़ार गई थी और नेहा अकेले थी। तभी उसके मामा जी उसके कमरे में गए और कहा, नेहा तुम ही मेरी आखिरी उम्मीद हो, मेरी कोई संतान नहीं है, क्या तुम मेरी बेटी बनकर यहाँ रह सकती हो?
ये सुनते नेहा के आंखों में आंसू आ गया और वो रोने लगी कि मैंने मामा जी को कितना गलत समझा। और उसने रोते हुए अपने मामा को गले लगा लिया और दोनों मामा भांजी रोने लगे। और नेहा बोली, मैं आप लोगों को कभी छोड़कर नहीं जाऊंगी मामा। तभी नेहा की मामी जी आती हैं और वो इस बात को सुनकर बहुत खुश हो जाती हैं। नेहा उनके साथ हंसी खुशी रहने लगती है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर से बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे इसी तरीके से सबसे पहले आपको कहानियाँ मिल सकें।